तो कैसे हो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। तो स्वागत करता हूँ मेरी नई वीडियो में Lohri Part 2। फर्स्ट पार्ट में हमने जाना Lohri क्या है, Lohri का मतलब और Lohri के इतिहास के बारे में। अब सेकंड पार्ट में हम बात करेंगे Lohri का महत्व क्यों है और इसे सेलिब्रेट कैसे करते हैं। जिन्होंने Lohri फर्स्ट पार्ट मिस कर दिया है और नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन के लिंक में जाकर उसे देख सकते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो Lohri Part 2। तो भाई लोग, Lohri का महत्व क्यों है? Lohri का त्यौहार बहुत महत्व रखता है क्योंकि यह रबी की फसलों की कटाई और सर्दियों के दिनों के अंत का प्रतीक है। लोग सूर्य और अग्नि की पूजा करते हैं और अच्छी फसल के लिए उन्हें धन्यवाद करते हैं। ये दिन सभी समुदायों द्वारा अलग-अलग नामों से मनाया जाता है। नई दुल्हन और नवजात शिशु के लिए पहली Lohri का बहुत शुभ माना जाता है क्योंकि यह प्रजनन क्षमता का प्रतीक है। यह त्यौहार किसानों के लिए भी काफ़ी महत्व रखता है। भारतीय कैलेंडर के अनुसार Lohri पौष के महीने में आता है। उसके बाद पतंगों का त्यौहार मकर संक्रांति आ जाती है। अब हम बात करेंगे इसे मनाते कैसे हैं। इसमें अलाव सूर्यास्त के समय जलाया जाता है और पारंपरिक पोशाक धारण करने वाले लोग इसके चारों ओर परिक्रमा करते हैं और उसमें तिल, गुड़ और रेवड़ी फेंकते हैं। वो आग के चारों ओर बैठते हैं और तब तक गाते और नाचते हैं जब तक कि आग बुझ न जाए। इस तरह से अग्नि देवता से प्रार्थना करते हैं कि वे अपनी भूमि को बहुतायत और समृद्धि से आशीर्वाद दें। इसके बाद लोग अपने दोस्तों और परिवार के सदस्यों के साथ शुभकामनाओं और उपहारों का आदान-प्रदान करते हैं। गन्ना उत्पाद जैसे गजक, गुड़ Lohri उत्साह का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है क्योंकि ये जनवरी महीने में काटी गई फसलों से बनाए जाते हैं। इसके अलावा तिल, मूंगफली और पॉपकॉर्न भी प्रसाद के रूप में लोगों में बांटे जाते हैं। रात के खाने में मक्के की रोटी और सरसों का साग परोसा जाता है। तो दोस्तों, इस वीडियो में यहीं तक। उम्मीद करता हूँ Lohri को आप अच्छे तरीके से समझ पाए होंगे। साथ ही दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि वीडियो पसंद भी आई होगी। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए हैप्पी Lohri, बाय बाय। और हाँ, जाते जाते वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करते हुए जाना।